भारत के किसी भी राजनेता को या किसी भी पॉलिटिशियन को बाहर जाकर ऐसी बात करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? वो क्यों वहाँ पर जा रहे हैं? मुगल आए थे, अंग्रेज आए थे, वो उन्होंने भारत पे आक्रमण किया था, भारत की सीमाएं लांघी थी, लेकिन अब क्या हो रहा है कि ये लोग भारत की सीमा लाकर भारत के ऊपर आक्रमण कर रहे हैं और ये जनता देख रही है। मैं भी एक नागरिक हूँ, मुझे तो बड़ा दुख हुआ जब मेरे को सुना कि 35 करोड़ जनता भूखी सोती है। पहले तो ये जैसा आपने कहा, आंकड़े आए कहाँ से, कहाँ छपे हैं आंकड़े, आप बताइए ये आंकड़े। मैं पूछना चाहता हूँ आपसे, दिल्ली के अंदर सवा दो करोड़ की आबादी है, अगर ये आंकड़े देख सत्य आपके हिसाब से सत्य हैं तो इसका मतलब होता है कि 60 लाख जनता, दिल्ली की 30% जनता जो है वो भूखा सो रही है। 80 करोड़ लोगों के घर में एक राशन दिया जा रहा है, वो नहीं भी लेना चाहते हैं तब भी उनके पास पहुंच रहा है। लोग उसको राशन को बाजारों में बेच रहे हैं, ये भी खबरें आ रही हैं। आतिशी जी, आप ढिंढोरा पीट रही हैं, झूठ का ढिंढोरा पीट रही हैं। आप बताइए ना कि 11,000 आपकी डीटीसी बसेस कहाँ गई? आप दिल्ली नहीं चला सकती हैं, आप राष्ट्र की बात करते हैं। और कम से कम आतिशी जी, आप जिस तरह से राहुल जी पीछे यूके में गए थे, कैम्ब्रिज में गए थे, उसी भाषा को आप आज बोल रही हैं। फिर आपने यूके में कहा कि यहां का अल्पसंख्यक बड़ा परेशान है, एक दो हिस्से कोई हादसे हो जाते हैं, दो भाई तो कभी भी लड़ लड़ लड़, लड़ जाते हैं, दो एक हादसे के बारे में आप इतना शोर मचाते हैं। आपने अभी हाल में जो बच्चियां जिन जिनके साथ में विवाह करके करे जाते हैं, उन पे आप क्यों सड़क पे नहीं आती हैं? आप सिलेक्टिव क्यों हैं? समाज के लिए आप कुछ काम करना सीखिए, समाज में रहिए, विदेशों में जाना छोड़ दीजिएगा। ये आप मेरे करदाता के पैसे से वहां पे गई हैं।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। और आज हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए मौजूद हैं aam aadmi party सरकार में वह कमिश्नर रह चुके MunishGaur सर। और सर से बात करेंगे कि आज जिस तरीके से विदेशों में जाकर आतिशी, जो कि दिल्ली की शिक्षा मंत्री हैं, वो ये कहती हैं कि भारत में काफी ज्यादा लोग जो है वो व्यापार बढ़ रहा है, पर उसके बावजूद भी 35 करोड़ लोग ऐसे हैं जो कि भूखे सोते हैं। पहला सवाल ये कि आखिरकार आतिशी के पास ये रिपोर्ट कहां से आई? क्या वहीं दूसरी तरफ ये भी सवाल लगातार आज उठ रहा है कि राहुल गांधी की तरह फिर एक बार यानी कि दूसरी पार्टी यानी कि आतिशी जो है वो विदेशों में जाकर भारत की छवि को धूमिल करने का प्रयास कर रही हैं। और वहीं दिल्ली की जमीनी हकीकत क्या है, इस पूरे मामले पर विस्तार से बात करते हैं हम मनीष सर से। सर, आतिशी जो कि दिल्ली की शिक्षा मंत्री हैं, वो विदेशों में जाकर ये बयान दे रही हैं कि हमारे भारत की तबीयत हालात जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हैं, या फिर 35 करोड़ लोग ऐसे हैं जो भूखे सोते हैं। वहीं दूसरी तरफ वो दिल्ली को लेकर तारीफ कर रही हैं कि हम सबसे ज़्यादा बजट जो है वो शिक्षा और स्वास्थ्य पे लगाते हैं। किस तरीके से देख रहे हैं, क्योंकि आपने तो इनके वादे और तमाम चीज़ों पर अच्छी खासी रिसर्च की है सर।
देखिए शारीन, बात यह है कि पहली बात तो भारत के किसी भी राजनेता को या किसी भी पॉलिटिशियन को बाहर जाकर ऐसी बात करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है? वो क्यों वहाँ पर जा रहे हैं? मुग़ल आए थे, अंग्रेज आए थे, वो उन्होंने भारत पे आक्रमण किया था, भारत की सीमाएँ लांघी थी, लेकिन अब क्या हो रहा है कि ये लोग भारत की सीमा लाकर भारत के ऊपर आक्रमण कर रहे हैं, भाषा से आक्रमण कर रहे हैं। भारत के अंदर जो चीज़ नहीं है उसको भी आप झूठ तरीके, झूठ का सहारा लेकर उसको बता रहे हैं और हमारी अपनी जनता के को नहीं बता रहे हैं, आप विदेशों में बता रहे हैं। कितनी मतलब बड़ी अजीब सी बात हो रही है। ये पहली बार देखने को मिल रहा है कि भारत के राजनेता जो अपने आप को पॉलिटिशियंस कहते हैं, सत्ताधारी कहते हैं, और वो सत्ता चलाने के लिए भारत को बाहर से बदनाम कर रहे हैं और ये जनता देख रही है। मैं भी एक नागरिक हूँ, मुझे तो बड़ा दुख हुआ जब मेरे को सुना कि 35 करोड़ जनता भूखी सोती है। पहले तो ये जैसा आपने कहा, आंकड़े आए कहाँ से, कहाँ छपे हैं आंकड़े, आप बताइए ये आंकड़े। मैं पूछना चाहता हूँ आपसे, दिल्ली के अंदर सवा दो करोड़ की आबादी है, अगर ये आंकड़े देख सत्य आपके हिसाब से सत्य हैं तो इसका मतलब होता है कि 60 लाख जनता, दिल्ली की 30% जनता जो है वो भूखा सो रही है। शर्म की बात है कि इस तरह से बात की जाती है और बाहर जाके भारत के बारे में ऐसी बात की जाती है। भारत ने अनाज दिया है और मुल्कों को, भारत एक्सपोर्ट करता है मुल्कों को अनाज। 80 करोड़ लोगों के घर में एक राशन दिया जा रहा है, वो नहीं भी लेना चाहते हैं तब भी उनके पास पहुँच रहा है। लोग उसको राशन को बाजारों में बेच रहे हैं, ये भी खबरें आ रही हैं। उनके पास काफी पैसा है अपने खाने के लिए और पहनने के लिए और घरों के लिए। पहली बार हुआ है कि ये इस तरह से घरों को बनाने के लिए लोन दिया ही नहीं गया, बल्कि एक अनुदान भी दिया गया है, टॉयलेट बनाने के लिए अनुदान दिया है। कभी आपने सुना है दिल्ली में आपने क्या अनुदान दिया है, मुझे बताइए। कौन सा आपने मकान बना के दिया है दिल्ली में? एक मकान बताइए। आपकी सरकार को 9 साल हो गए।
सर इसी सर इसी के साथ दिल्ली के मुख्यमंत्री तो ये तक कह रहे थे, यानी कि एक तरफ आतिशी विदेशों में जाकर भारत की छवि को धूमिल कर रही हैं राहुल गांधी की तरह, वहीं दूसरी तरफ दिल्ली के मुख्यमंत्री जो हैं वो तारीफ करते नहीं थकते और कहते हैं कि हमने पंजाब और दिल्ली का कायाकल्प कर दिया है।
और देखिए, अब ज़्यादा मत बुलवाइए। बात ये हो रही है कि आप, मैं अभी मैनिफेस्टो आपका पढ़ रहा था, ये aam aadmi party का मैनिफेस्टो है। इस मैनिफेस्टो में कहा जाता है कि आपने अंडरग्राउंड केबल्स लगानी थी, बिजली विभाग के अंदर 200 यूनिट फ्री देनी थी। मेरे पास में जो ड्राइवर काम करता है उसको 220 यूनिट आई तो उसको पूरा पैसा देना पड़ा। 200 यूनिट फ्री नहीं है, आपने 220 यूनिट का पैसा लिया है। आप अगर मैं तब सही आपके वाक्य को आ, मानता जब आप 220 में से 200 यूनिट कम करके उससे 20 यूनिट का पैसा लेते। आपने कहा किया है 200 यूनिट फ्री? आप झूठ बोलते हैं। दूसरी बात ये देखिएगा, इस इसमें थोड़ा सा आप दर्शाइएगा, ये इनका मैनिफेस्टो है। इन्होंने ये कहा था कि केजरीवाल की 10 गारंटी हैं। ये 10 गारंटी आप देखिएगा, इसमें बिजली की गारंटी के बाद में 24 घंटे पानी आपको फ्री देना था, 24 घंटे आपको नल की जो पाइपलाइंस थी, जो वाटर पाइपलाइंस थी वो डालनी थी। कितनी पाइपलाइंस आपने डाली हैं आप बताइए। आप किसकी दिल्ली की बात कर रहे हैं? दिल्ली के अंदर शिक्षा की बात करते हैं। इस बार जो रिजल्ट आया है वो चार परसेंट रिजल्ट आया था छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं क्लास का। आपने नकल करवाई बच्चों से। ये देखिएगा क्या रिपोर्ट कहती है, आपने क्या कहा इसमें। आप, आपने, आपने ये किया, आपने नकल करवाई है स्कूलों के अंदर। ये न्यूज़पेपर की रिपोर्ट है, मैं नहीं कह रहा हूं, ये मैंने अखबार में पढ़ के आपके सामने लेके आ रहे हैं। और ये चार परसेंट के रिजल्ट को आपने पचास परसेंट और साठ परसेंट कर दिया। आपने अध्यापकों को यह कहा कि आप इनके एग्जाम में इनका रिजल्ट ठीक कीजिएगा, मार्क्स बढ़ाइएगा, ग्रेस मार्क्स दीजिएगा। फिर नौवीं में, नौवीं से आगे नहीं गए सात लाख से छह लाख बच्चे, ये आपकी एक रिपोर्ट है। बताइए पूरे विश्व को कि दिल्ली के अंदर आपने क्या सत्यानाश किया है शिक्षा नीति का। शर्म आनी चाहिए। आप खुद क्या कर रहे हैं आप ये बताइए। अगर आपकी बात पे यकीन किया जाता है पैंतीस परसेंट, पैंतीस करोड़ अगर भूखे सो रहे हैं तो इसका मतलब कि साठ लाख आदमी दिल्ली में पैंतीस, थर्टी परसेंट जो बनता है, एक सौ चालीस करोड़ का जो बनता है पैंतीस करोड़, वो करीब तीस परसेंट बनता है। इस हिसाब से सवा दो करोड़ की आबादी में साठ लाख आपके दिल्ली में निवासी भूखे सो रहे हैं।
सर सर अभी आपने दो मुद्दों की अहम बात की है, एक स्कूलों को लेकर बात की है, जिस तरीके से रिजल्ट को अच्छा करने के लिए तमाम चीज़ें और जो भ्रष्टाचार सामने आ रही हैं, सच्चाई सामने आ रही है।
मानिए इस बात को।
वहीं दूसरी तरफ दिल्ली के मुख्यमंत्री तो अभी ये कह रहे थे कि रिजल्ट जो है वो लगातार अच्छा हो रहा है और विदेश में ये तक कहा आतिशी ने कि हम सबसे ज़्यादा बजट का पैसा जो हमें बजट मिलता है सबसे ज़्यादा शिक्षा में लगाया जाता है।
देखिएगा, अगर शिक्षा में ये ये अगर पैसा लगा होता तो रिजल्ट्स इस तरह से नहीं आते। छः से सात लाख बच्चे नौवीं और ग्यारहवीं में फेल हो जाते हैं, आगे नहीं पढ़ पाते हैं। ये आप बताइए, ये ऐसा क्यों हो रहा है? आपके पास में अध्यापक जो हैं वो बैक डोर एंट्री से आ रहे हैं, रेगुलर नहीं है वो। जो स्थायी अध्यापक है उसको सवा लाख रुपए की तनख्वाह दी जाती है और जो आपके ये जो कॉन्ट्रैक्ट पे आपने लगाए हैं उनको आप तीस से पैंतीस बत्तीस हजार रुपये महीने का दे रहे हैं। अध्यापक क्या पढ़ाएगा? मेरिट पे अध्यापक नहीं है। कौन सा एग्जाम हुआ था? अध्यापक को का ना टेस्ट लिया गया था? बैकडोर एंट्री से ठेकेदारी प्रथा आपने चला रखी है पूरी दिल्ली के अंदर। और यही नहीं, इसी पे आप दोबारा इसको दर्शाइए। इसमें इन्होंने कहा था कि मोहल्ला क्लिनिक आपने बनाए हैं, 80% मोहल्ला क्लिनिक में कूड़ेदान बन गए हैं, लोग उलाक कर उसके ऊपर जा नहीं सकते हैं, डॉक्टर को बैठने की तो बात ही क्या कहते हैं। वहां पे स्ट्रीट डॉग्स वहां पे घूम रहे हैं। 80% आपने लिखा इसमें, आपने कहा था कि 80% ये मोहल्ला जो मोहल्ला क्लिनिक बनाए जाएंगे, 80% बंद क्यों पड़े हैं, उनमें ताले क्यों पड़े हैं? और यहां तक रिपोर्ट आ रही है कि जो जगह ली गई थी उसमें किराया लिया गया है आपने, और अभी भी किराया ले रहे हैं। मोहल्ला क्लिनिक खत्म हो चुके हैं, लेकिन किराया उन लोगों को मिल रहा है जो आपके अपने लोग हैं जिनकी जमीन के ऊपर ये मोहल्ला क्लिनिक टेम्परेरी बनाए गए थे। इसी तरह से डीटीसी के लिए आपने कहा था ग्यारह हजार बसेस देंगे, कितनी बसेस आई हैं? मैं सरकार से पूछना चाहता हूं। आतिशी जी, आप ढिंढोरा पीट रही हैं, झूठ का ढिंढोरा पीट रही हैं, आप बताइए ना कि ग्यारह हजार आपकी डीटीसी बसेस कहां गई? आप दिल्ली नहीं चला सकती हैं, आप राष्ट्र की बात करते हैं। मैं और मेरे नागरिक, भारतीय नागरिक का क्या आपको सत्ता दे देंगे दिल्ली की, जो दिल्ली में आपने नहीं चलाई, और हम केंद्र की सत्ता आपको दे देंगे, सौंप देंगे? आप सोचते हैं कि दिल्ली का नागरिक वोट देगा आपको? आपने वृक्षों की बात कही थी कि हम पर्यावरण ठीक करेंगे, आपने दो करोड़ वृक्ष वृक्ष लगाने थे, आप बताइए कितने वृक्ष लगाए हैं? अभी जून का महीना है, आपकी क्या तैयारी है दिल्ली के अंदर? छोड़िए बाहर की बातें, बाहर और प्रदेशों की बातें, केंद्र की बातें, आप अपनी बताइए। गाजीपुर के अंदर, भलसवा के अंदर, ओखला के अंदर जो मलबा पड़ा है 200 एकड़ जमीन के ऊपर पड़ा है। सुनिए, 200 एकड़ जमीन है वो जिसमें ये मलबा पड़ा है, जो दिल्ली का रोज का मलबा वहां पहुंचता है। वहां पर 280 लाख टन मलबा पड़ा है। कौन ढोएगा इस मलबे को, कौन साफ करेगा इस मलबे को, कौन इसको यूटिलाइज करेगा फॉर फॉर गुड्स? आप कहते हैं इससे ईंटें बनाएंगे, इससे सड़कें बनाएंगे, इस, इसको रिसाइकलिंग करेंगे। आपने कौन सा रिसाइकलिंग का प्लांट लगाया है दिल्ली के अंदर?
फिर आप कहते हैं कि हम पंचायत राज की तर्ज के ऊपर हम स्वराज लेके आएंगे, मोहल्ला सभा बनाएंगे। आपने कहा था 2970, ये देखिए इसमें हाईलाइट कीजिएगा, 2970 मोहल्ला सभा बनाएंगे, 70, अ, अ, जो हमारी विधानसभा क्षेत्र हैं। कितने, कितनी पंचायत के अपने, अ, अ, की तर्ज पे मोहल्ला सभाएं बनाई हैं। आप तक हमारी बात पहुंचती कहाँ है? आप मिलते कहाँ हैं? आप दिल्ली में रहते कहाँ हैं? आपने ये बताइए कि जो आपने SheeshMahal बनाया था बावन करोड़ रुपए का, उस बावन करोड़ के अंदर जो स्विमिंग पूल बनाया है, ये स्विमिंग पूल कितने नागरिकों को, अ, हासिल है? कौन सा यहां पर, अ, अ, केंद्र के अंदर सत्ता में अंदर मंत्री है जैसे घर के अंदर स्विमिंग पूल है? सत्तर केंद्रीय मंत्री हैं, बताइए किस घर के अंदर? सब दिल्ली के अंदर रहते हैं, आप भी दिल्ली में रहते हैं, आपने स्विमिंग पूल बनाने की क्या आवश्यकता थी? आप आद, आम आदमी हैं, आप ऐसा कहते हैं, क्यों छल करते हैं? और कम से कम आतिशी जी, आप जिस तरह से राहुल जी पीछे यूके में गए थे, कैम्ब्रिज में गए थे, उसी भाषा को आप आज बोल रही हैं। फिर आपने यूके में कहा कि यहां का अल्पसंख्यक बड़ा परेशान है, एक दो हिस्से कोई हादसे हो जाते हैं, दो भाई तो कभी भी लड़, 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 लड़ जाते हैं, दो एक हादसे के बारे में आप इतना शोर मचाते हैं। आपने अभी हाल में जो, अ, अ, बच्चियां जिन, जिनके साथ में विवाह करके करे जाते हैं, उन पे आप क्यों सड़क पे नहीं आती हैं? आप सिलेक्टिव क्यों हैं? समाज के लिए आप कुछ काम करना सीखिए, समाज में रहिए, विदेशों में जाना छोड़ दीजिएगा। ये आप मेरे करदाता के पैसे से वहां पे गई हैं, ये आपका पैसा नहीं है, सरकार का पैसा है, सरकार को पैसा मैं देता हूं। आपने मेरे से कहा था कि आप ये गुलछर्रे उड़ाने के लिए, कैम्ब्रिज में झूठ बोलने के लिए जाएंगी। दिल्ली का नागरिक आपको जवाब देने को तैयार हो रहा है इस वक्त।
सर, दिल्ली के नागरिक को ही फ्री की गारंटी देने की वादे फिर एक बार arvind kejriwal की तरफ से किए गए हैं। उन्होंने कहा है कि पानी पर जीरो बिल गारंटी दे रहे हैं, अब, अब जीरो बिल आएगा पानी पर।
ऐसा है कि ये जो रिश्वत देने का मामला था ना, कि सरकार जो गरीब को रिश्वत के झांसे में फंसाती थी, उसमें ये कहती थी कि इसको, इनको बिल नहीं देना पड़ेगा, पाँच सौ सात सौ रुपया बिल हम दे देंगे, सब दिल्ली का नागरिक देने को तैयार है। आप बताइएगा दिल्ली को आपने इसके एवज में दिया क्या है? पाँच सौ सात सौ का बिल आप आप रोजगार दीजिएगा। आप बताइएगा दिल्ली में क्या रोजगार बढ़ा है? अगर किसी को बीस हजार रुपये घर में अगर तनख्वाह मिलती है, उसमें से आपको अगर पाँच सौ सात सौ का बिजली का बिल दे सकता है वो, लेकिन रोजगार दिया आपने? कौन सा रोजगार दिया? कौन सी नई फैक्ट्री लगाई है दिल्ली के अंदर? आप ये बताइए, कौन सा इंडस्ट्रियल एरिया डेवलप हुआ है? अभी आपने तो दुकानदारों के ऊपर सफाई के नाम पर पांच सौ रुपए से लेकर तीन हजार रुपए तक का टैक्स लगा दिया है कि हम सफाई करेंगे। क्या आप सोचते हैं कि दुकानदार बाहर अपने दुकान के आगे कूड़ा डालता है?
किस बात का पैसा ले रहे हैं आप? उन दुकानों से, दुकानदारों से पूछिएगा कि उनका रोजी रोटी चल रही है नहीं चल रही है। टैक्स लेना आता है आपको और टैक्स का बर्बाद करना आता है। ना केजरीवाल दिल्ली में बैठते हैं और और प्रदेशों के अंदर घूम रहे हैं, मतलब दिल्ली को आप संभाल नहीं पा रहे हैं। आप, आप पंजाब का दौरा करते हैं, कभी गुजरात का दौरा करते हैं, कभी कहीं का। पहली बार देखा है कि कोई दिल्ली का, का या किसी और भी प्रदेश का जो सीएम है वो विदेश में जाकर इस तरह से उनके मंत्री इस तरह की बात करते हैं। ये पहली बार हो रहा है।
सर, इन बयानों के बाद और लगातार जो वादे किए गए हैं, क्या जनता भरोसा दिखा पाएगी arvind kejriwal के ऊपर? क्योंकि अभी 10 गारंटी तो आपने ही गिनवाई हैं जिन पर ज़मीनी स्तर पर arvind kejriwal सरकार की तरफ से काम नहीं हो पाया है पूरी तरीके से। और अभी विधानसभा के चुनाव आने में भी ज़्यादा दिन नहीं है, क्योंकि पहले लोकसभा और उसके बाद विधानसभा के ही चुनाव हैं दिल्ली में।
देखिएगा, ये पार्टी आई थी अन्ना हजारे को फ्रंट में उनका चेहरा लगा के इन्होंने कई चीजें बोली थी। जन लोकपाल बिल कहाँ है? नौ साल में कहाँ गया ये बिल? इस बिल के अंदर जो सवाल आज मैं आपके सामने खड़े कर रहा हूं, मैं जन लोकपाल के पास में जाता और आपसे सवाल करता। वो एक, एक, एक प्लेटफॉर्म था जहां पर हम नागरिक सवाल कर सकते थे। दिल्ली के अंदर स्वराज बिल लेके आने की बात की थी, कहां है वो स्वराज बिल और कहां है अन्ना? अन्ना को हम जब मिलके आए हैं तब अन्ना ने कहा कि मेरे को शर्म आ रही है, मैं दिल्ली में कैसे चेहरा दिखाऊं। मेरे चेहरे पे इन्होंने सत्ता हासिल की और आज की तारीख में जिस तरह से आपने दो बार दंगे कराए हैं दिल्ली के अंदर, वो भी अन्ना, अन्ना, अन्ना उससे विचलित है। हमारी सत्य अभियान की टीम जब अन्ना को मिलने गई थी तो अन्ना ने इन विषयों पर कई बार चर्चा की। हम वहां दो दिन रहे और पांच दिन हमने पांच बार मीटिंग की और उस वक्त अन्ना की हालत ये थी, वो चौरासी वर्ष हैं। आपने उनके स्वास्थ्य के बारे में पूछा, क्या, क्या स्वास्थ्य है उनका? उनको इस्तेमाल किया और वो फेंक दिया। ये आपकी राजनीति है। हमने सोचा था कि आप कुछ अलग हैं। जब हमने आपको वोट दी थी तो हमने ये नहीं सोचा था कि केजरीवाल आज उन्हीं दलों से हाथ मिलाकर उन्हीं की भाषा बोलेंगे और जैसा राहुल बोल के आए हैं वैसा ही आप भी बोलेंगे। आपने तो शीला दीक्षित जी के, के खिलाफ बड़ी एफआईआर करने की बात की थी। पांच सौ कागज थे आपके पास में भ्रष्टाचार के, वो भ्रष्टाचार के कागज कहां चले गए? जब आप खुद भ्रष्टाचार में लिप्त हो गए हैं, जब आपके दो मंत्री जेल के अंदर हैं, जो आप जेल में आप भी जाने वाले हैं, आप गिड़गिड़ाते डोल रहे हैं। आप ये कह रहे हैं कि आप, आपको जो सर, आईएएस ऑफिसर्स हैं उनको, उनका तबादला आपके हाथ में होना चाहिए। आप किसी को भी किसी डिपार्टमेंट में डाल देंगे। आपके पास में तीन दिन के अंदर आपने वहां पे जो विजिलेंस की फाइलें थी वो गायब करवा दी।
वो सब वीडियो रिकॉर्डिंग में आ रहा है, वो कहाँ गई फाइलें। आप इसलिए फेरबदल करना चाहते हैं, आप किन आदमी को लाना चाहते हैं? कोई आपके खास आदमी है? हर व्यक्ति, हर आईएएस ऑफिसर एक सरकार के साथ में बंधा होता है और वो अपनी कर्तव्य निष्ठा से बढ़िया काम करना जानता है। उसका ट्रांसफर करके उनके अंदर भेदभाव डालकर आप उनको उनको भी राजनीति में घसीट रहे हैं।